आज के वीडियो में बात करेंगे Brahmastra मूवी के बारे में, जिसे लेकर लोगों में अलग अलग तरह के विचार हैं। जिन लोगों ने ये मूवी देखा है और जिन्होंने नहीं देखा है, सभी के लिए मैं एक रिव्यू देना चाहती हूँ कि आप जिस तरीके से इस मूवी को सोच रहे हैं और ये मूवी कैसी है। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए। हम सभी जानते हैं कि Bollywood का कितना बैड टाइम चल रहा है। हर एक बड़ी से बड़ी बिग बजट मूवी सिर्फ बॉयकट के नाम से फ्लॉप हो रही है। वहीं अगर मैं Brahmastra मूवी की बात करूं तो कुछ लोगों का कहना है कि ये मूवी काफ़ी अच्छी है और कुछ लोगों का कहना है कि इसमें वही सारी पुरानी चीज़ें दिखाई गई है, बस थोड़ा सा अंदाज़ अलग है। पौराणिक कथाओं को बस थोड़े से एनिमेशन और एक्शन सीन को जोड़ने से कोई स्टोरी नई नहीं बन जाती। रणबीर को इसमें शिवा का रोल दिया गया है और वहीं आलिया को पार्वती का। वहीं अगर मैं बात करूं तो अलग अलग सबके पास अस्त्र और शक्तियां होती है और पूरे मूवी में यही दिखाते हैं कि किस तरीके से उनको एक जगह कलेक्ट करके दुश्मन को मारना होता है। दुश्मन में अगर मैं नेगेटिव रोल की बात करूं तो वो मौनी रॉय है। मौनी रॉय अपने नेगेटिव रोल में काफ़ी अच्छी लग रही है, क्योंकि इससे पहले भी नागिन में मौनी रॉय ने नेगेटिव रोल कर चुकी है। पर बात यह है कि स्टोरी को दिखाने का मतलब पेश कैसे किया जाए। कभी नेगेटिव रोल दिखाया जाता है तो कभी आलिया और रणबीर की रोमांस दिखाया जाता है, तो कभी शिवा कौन है इसी को ढूंढने में लग जाते हैं। पर इस तरीके से एक स्टोरी को ना पेश करने की वजह से भी पब्लिक के रिएक्शन अलग-अलग आ रहे हैं, क्योंकि सभी चाहते हैं कि स्टोरी क्लियर हो। आप जितना स्टोरी को घुमाने की कोशिश करेंगे लोगों को समझने में उतनी ही प्रॉब्लम आएगी। ओवरऑल अगर मैं मूवी की पूरी बात करूं तो थोड़ा तो Bollywood से स्टैंडर्ड है, क्योंकि इसमें हॉलीवुड की तरह एक्शन सीन दिखाए गए हैं, एनिमेशन सीन दिखाए गए हैं और थोड़ी सी अच्छी मेहनत की गई है। आप इस मूवी को देखिएगा ज़रूर, कमेंट करके मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.